कि हेलो फ्रेंड्स कि मेरे पास एक फोन आया था जो की रियल में टू है तो इसमें जो प्रॉब्लम है वह ब्लेंकिंग का प्रॉब्लम है को नेसे मैंने देखे मैंने जो आइस्ते फ्रॉब्लम सब्सक्राइब अद्र वॉमस्त कैणि नहीं हो रहा है किया स tribus का कॉ को ऒ expensive नियुक्त करको कि 칩 करको परोड़तीक क्या है तो इस वीडियो में जो परे दिखाने का मस्कत है वो यह है कि अगर आपका ISP से करनेट करके आपका फ्लेशिंग अगर नहीं होता है उस कंडिशन में आपको IC को रिमूट करके इसी जटेक्टर में फ्लेशिंग करना पड़ता है तो जाज़े तर जो टेक्निक्शन लोग है वो IC को रिमूट नहीं कर पाते हैं उनके अंदर डर बना रहता है कि ऐसे हुआ तो हुआ नहीं तो फिर IC ब्लैक पेस्टिट है तो उससे कैसे रिमूट करेंगे कैसे इस प्लेशन प्लेट को काटेंगे तो मैंने इसमें इज़ी तरीके से आपको काट के दिखाया कैसे मैंने काट रहा है एक सिंपल कटर के मदब से कोई भी मेजिक कटर आपको निलेंग के ज़रूत नहीं है नॉर्मल 40 पर में कटर रहाता है उससे आप कर सकते हैं तो यह जो ब्लैक पेस्ट आइसी है तो मैं इसमें आपको आइसी को रिमूक करके दिखाऊंगा के कैसे रिमूक करते हैं एकदम कियरफुली पहले फ्रेंट्सम को वह में थोड़ा सा आइसी के चारो तरफ फ्ला पेस्ट देना है आइसी पे कभी भी ड्राय हिट मत करिए थोड़ा बहुत पेस्ट दीजिए ताकि आइसी के ओपर डारेक्टली हिट ना पड़े उसके बाद आपको दीरे दीरे आपको आइसी का जो साइड में जो ब्लैक पेस्ट दिया होता है उसको हम लोग कटिक कर लेंगे फ्रेंड्स इसके साइड में आइसी की चारो साइड जो ब्लैक पेस्ट लगा होता है उसको निकलने का मकसद यह होता है क्योंकि फ्रेंट्स कुछ लग सोचते होंगा कि इस ब्लैक पेस्टिट साइड से नहीं निकल के डारेक्ट हम लोग एक साइड से निकालेंगे और आईसी हम लोग का रिमूव हो जाएगा ऐसा करने से आपका आईसी तो रिमूव हो जाएगा बट वो ब्लैक पेस्टिट जो तीन साइड में और लगा हुआ है वो आज वाजी का जो कॉंपोनेंट है उसमें भी चिपका हुआ है उसके साथ वो कॉंपोनेंट भी उखड़ जाएगा उसलिए पहले हम लोग ब्लैक पेस्ट के चाल तरफ जो ब्लैक पेस्ट होता है उसको आइसी की सेप में कटिंग कर लेते हैं ताकि हमें आइसी रिमूग करने के टैम कि आइसी रिमूग हो जाए और कॉम्पोनेंट ठीक रहे हैं कि आइसी को लिकालने के लिए हमें हिट 300 से 320 के लगभग आपक करना है और धीरे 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 हमें चारोतर घुमाना है और जो कटिंग ब्लेड है उसे हमें आइसी के अंदर इन करना है आस्ते आस्ते जब तक नीचे के बॉल्स पीगल ना जाए तब तक आपको थोड़ा थोड़ा कि वेरिफाई कर लेना है जोड़ जबस से निकरना है इस तरह से आपको ट्रैक भी डैमिज हो सकता है तो मैंने जो इसका ब्लैक पेस्ट है उसको धरी-धरे रूंग कर दिया है साइड से उसके बाद मुझे जो है आइसे के अंदर हिंग करने की जगा मिल गई देखिए यह आइसी पूरी ब्लैक पेस्टिड है इस एक ब्लैक पेस्ट जो लगा हुआ है बहुत काफी कड़क है तो हम लोग इसको भी साफ करेंगे तो फ्रेंट्स थोड़ा पेस्ट दे देते हैं उसके हम पाद ग्लू कटर से इस पेस्ट को भी बड़ा साफ कर लेंगे साफ करने कड़ा हम हीट 250-200 तक राखिए ग्लू को धेर देरे कटिंग करिए देखिए फ्रेंट्स एक दब ब्लैक पेस्ट की जो है परत वो पूरी निकल जा रही है तो गहवराना नहीं है आपको कि अजसे स्टेब बाइस्टेब मेस में आएसी कुर्यूम करेंब करता हूं इसका इस्तमाल करता हूं वैसे यह आपको भी इस्तमाल करना है आपको कोई भी प्रिंट डेमिज नहीं होगा को मद धरी में साइट कम लूकर तो जा род झार ग्रिदर हमेलना पर प्रिंट में सद्रेट कया हैं के आज वाज आज अदिव कोंपरीन्ट होता है उसको में निकलने देना है है तो फॉल भाल नहीं रखे एक्तिम केर्फटकी कम करने है मेरे वीडियो बनाने का जो मतलब है वो यह कि आप अच्छे से सीख सके और खुद अपने आप से ही कर सके काम को कब तक आप इधर उदर काम कर लिएगा जब तक आप खुद काम नहीं करेगा तब तक कुछ सीखेंगे नहीं आज की टेब जो टेक्नैशन हैं हाई लेवल पर काम कर रहे हैं वहीं पैसा इंक्रम कर सकते हैं बात बह कि जो टेक्नीशन दूरके फुरोग से रहते हैं वो खाली कि के से कर दीजये यह कर दीजये ऐसा ही होता है तो पैसा वो लोग कमान ही बाते हैं उखली देखते हैं और घबराते हैं कि ऐसे नहीं करना है अगर आराम से होगा इसली होगा तो कर देंगे लेकिए नहीं करने से पहले हर काम उसको ही होता है जब काम को कर ली जाएगा काम को सीख ली जाएगा तो यह भी आपके लिए बहुत हीजी हो जाएगा ग्लू कटिंग के बाद हमें आइरेन की मंदद से कि जब कुछ साब को लेना है कि मैंने जो भी काम अभी आपको करकी दिखा है वह नुर्मल विक ब्लोर से नॉर्मल इसमडी यूज़ की है नॉर्मल शोल्डर जो है वह यूज़ किया है कि मेरे बस कोई भी हाइटिक जो टूल से वह नहीं है तो मैं नॉर्मल तरीके से भी काम कर सकते हैं आप लोग तो फ्रेंड्स पहले ऐसे ही ट्राइड कीजिए आपको अगल लगे इस से भी अच्छा कुछ होना चाहिए ता फिर आप धिरे दिरे आप आप अच्छे टूल्स को बाई कर सकते हैं तो फिर हमें जगा जगा को थोड़ा साफ को ले रहा है कि है आप इसा फुली प्रेस पॉस्स जो है मैंने इसमें बताई है कि अधिए थोड़ा थोड़ा जो घुलू है भी थोड़ा सा रह गया है तो हमें और पूरी फिनिसिंग के साथ इससे करना है तो देखिए फ्रेंड्स जो पूरी जो बॉल्स है जो ग्लू है कॉम्पोनेंस के आज वाज में टोटली रिमूव कर लिया है कि इससे आपको आइसे लगाने के टाइम कोई भी परिशानी कोई दिक्कत नहीं है विसमें कोई भी प्रिंट आपका नहीं टूटेगा है कि कोई भी बॉल भी रिमूव नहीं हुआ है कि प्रेंड्स किसी भी सेक्शन में कैसे भी कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आपकर आओ दिये हैं कि आप मझे कमेंट करके पूछ सकते हैं कि इसके बाद आप कि दिशुल्डर वाइट के मदद से बॉल्स को बढ़ियां से प्लेन कर लिजें कि इसके बाद हमें कि अच्छ इस आपको लेना है कि थोड़ा बहुत कारबन था सके उपर तो उसको भी मैं आप आइशुल्डर कर देता हूं कि इसके अधा हम इसे क्लिंग कर लेंगे कि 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 अच्छ कि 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 देखे फ्रेंट्स कि अब देखिए मैंसी जो मैंने रिमूट की है उसके जब पूरी निटिंग क्लिंग होगी है इसका धम लोग कि अधिया है उसको भी साफ को लेते हैं कि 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 इस तरह से कोई भी एक युनिवेसल जो पीसे भी स्टेंड है इसको पर बाई कर लिए इसमें आई सी को पकड़ने का जो अप्शन है वह भी इसमें है कि इसमें आप इसी को भी पकड़ सकते हैं कि कि तो मैंने कैसे इसमें साफी है आइसी को कि आइसी को इसमें फिट कर दिया है और आइसी इसे ना हिले कि इसमें प्रोसेस है तो इस जो आइसी में है जो वह ग्लू थोड़ा कम लगा हुआ है तो हम लोग नॉर्मल इसको साफ कर लेंगे कि इसे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको जो है इमेमसी और शीप्यू दोनों को किया है स्वाइप किया है तो इस वीडियो में जो मैंने आपको खले इतना ही बता है कि ब्लैक पेस्टिस आईसी को रिमूग करने के लिए कौन-कौन सी साफ़धानी आपको परतनी है कैसे आपको साफ करना है कैसे आपको गुलू कटिंग करना है कि आना वाले टाइम में अगर ब्लैक पेस्टि्टि ही मिलेगा तो आज जो मोबाईल लैन है मढ़ाह उसके अंदर ब्लैक पेस्टि्ट एक होथ बड़ इस्वागा गया है इसे بल्लैक पेस्टिड प्रिंटिड में चिपकावा घता है तो आह उसे अच्छिड रिमूग करने के टाइम वह मेंक्सिमं में ब् आप अगर नहीं रिमूट करिएगा तो कोई भी बॉल आपका मिसिंग हो सकता है कोई भी प्रिंट आपका डेमिज हो सकता है उस कंडिशन में तो ही आपके पास या तो उसमें आप माइकर जंपर करिए या तो आपको फिर बोर्ड कस्टोमर को रिटर्न करना पड़ता है वो और फिर दुवारा नहीं होगा क्योंकि उसमें माइकर जंपर करने के लिए काफी महनत लग दी है तो टोटल इंस्ट्रुमेंट आपके पास होना चाहिए तो देखिए मैंने कैसे इसको साफ किया है देखिए एकदम पूरा क्लिन हो गया है तो देखिए मैंने इसको विसी जो है जो मोरको का जो अड़िप्टर है यह है अमरे इमेंसी 221 जो किरेर में टुकी है उसके बाद मैंने इसको प्योकामिंग के लिए जेट्टेक्स बॉक्स में लगाया तो देखिए मैंने इसको यहां पर प्रोगामिंग भी कर रहा हूं इसमें तो प्रोगामिंग में काफी टाइंग है तो फ्रेंट्स इसलिए मैंने वीडियो को यहीं तक बनाए है तो इसमें मैंने यही बताया है कि ब्लेक प्रोगामिंग करना फ्रेंट्स थैंक यू पर वोचिंग मैं चैनल प्रूगामिंग